फीलिंग्स या जिनको जानवरों के बारे में भी थोड़ी फीलिंग्स है और अगर आप उन्हें हर्ट करते हैं तो ये उस इंसान के रिलिजन के प्रती जाना है तो मेरा ये मानना है कि भगवान कुछ नहीं है सिर्फ एक युनिवर्सल ब्रदर हुड का माद्यम है ताकि एक भगवान को हम पूजें या इबादत करें और इसके थुरू हम यूनाइट हो जाएं तो मेरा सवाल ये है कि हम हमेशा भगवान को इस तरह तोलते हैं कि उसे इंसान की तरह फिलिंग्स हैं वो मैंने सजा देता है हमें reward करता है पर हमारे अलावा इस यूनिवर्स में मैं उस वर्ट पे स्ट्रेस करूंगा यूनिवर्स में जानवर भी हैं जिनका काम इस भगवान के बिना चल रहा है जिनमें कोई फीलिंग्स नहीं है ना वो कुरान पढ़ते हैं ना बाइबल पढ़ते हैं वो भी जीवित हैं हमें एक गुमान हो गया है कि हम थोड़े स्मार् इसमें हम किसी एक इंडिविजुल को वर्शिप नहीं करते जैसा कि जुडाइजम में कहा गया कि I am a jealous God और एक jealous एक ऐसा emotion नहीं है जिसे हम पूछ सके मेरे हिसाब से पर अगर हम पैंथीजम को एक solution मानें तो यह एक ऐसी चीज़े जो हमेशा रही है पेड हमेशा रहे है य इसे माध्य मनाना चाहते हैं आपसी भायचारेगा आलमी भायचारेगा तो क्या पैंथीजम इसका एक solution नहीं है लेकिन क्या पैंथीजम इसका solution नहीं है कि बगवान को में दूसरे रूप में देखे माय साब का अच्छा सवाल है सवाल के दो हिस्से है पहला एक हिस्सा है कि यूनिवर्सल ब्रेदर हुड सिर्फ मेहदूद इनसानों तक क्यों जानवर पेड़ बोदों को क्यों नहीं लिया गया दूसरा सवाल क्या पैंथीजम इसका solution नहीं है पहले सवाल का जवाब के यूनिवर्सल ब्रेदर हुड आलमी भाईचारा के अंदर हम बाकी जीवित चीजों को क्यों नहीं लेते हैं अगर लेंगे तो जीना ही मुम्किन नहीं है अगर हम लेंगे बाकी जीवित चीजों को हम आलमी भाईचारे में लेंगे तो आपको यहां खड़े रहना भी मुम्किन नहीं है पांच मिनिट तक क्यों मैं बोलूगा ठीकर मैं डॉक्टर हूँ भाईचारा के हुसूल है के दूसरे भाईचारा का कतल कर रहें भाईचारा है तो इसलिए भाईचारा कीसे का हर जीवित चीज मेरे भाई है तो आप भाईचारे के खिलाफ कोई भाईचारे में ये नहीं है कि दूसरों का कतल करो अपने आपको जिन्दा रखने के लिए कभी भी इसलाम में ये नहीं कहा गया है कि दूसरों को दबाओ अपने आपको उंचा करने के लिए और मैं अल्ला के रसूल के एक मिसाल दूँगा आपको अल्ला के रसूल फरमाते है आप जब देखते है एक खजूर का दर्खत पाम ट्री वो एक मुमिन की मिसाल है मुस्लिम की मिसाल है तो सहाबा सोचते है इसका क्या मतलब क्यों एक खजूर का दर्खत पाम ट्री को मुस्लिम कह रहे हैं समझ में नहीं उनको आज हम जानते हैं उसका मनला किरो सुन लेका कोई भी पेड़ पौदे जब भी भड़ते उपर वो क्या करते हैं आजू बाजू पेड़ को हटाते हैं फिर ही बढ़ते हैं नीचे जाते हैं अपने पौदों को रूट्स को एक्सपैंड करते हैं इसलिए आप देखेंगे मुन्सिपैल्टी क्रैक्स को तोड़ती है मजबुत करें क्यों वो पेड़ बढ़ता है तो क्रैक हो जाता है फिर से टाइल लगाते हैं जितना पेड़ बढ़ता है उतना आजू बाजू नु अपर जाते सीधा किसी को तकलीफ ने देते नीचे भी जाते सीधा आजू बाजू गुमते नहीं अगर आप अपने आपको बड़ा बढ़ने के लिए दूसरों को दबाएए ये मुस्लिम नहीं तो अगर मैं मानूं आपकी बात को कि हर जीवीत इनसान को भाई चारा करूं तो मुझे जीने का है कि जीने का नहीं है लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि हम दूसरे जीवित लोग को तकलीफ पहुचाए जान बुचके इसलिए इसलाम में जब मुहमस्त अन्लाव सल्लम पेगाम दिए अरब देशों में अरब मुमालिक में तो लोग ने का ये खैसा और जब अल्ला के रसुन ने कहा कि उट के उपर ज्यादा वज़न मत डालो हराम है गोड़े को ज्यादा तकलिफ मत दो तो लोग कहने लगे ये तो अभी इंसानों की वुकुकी बात कर रहा था अभी जानवरों की वुकुकी बात कर रहा है अल्ला के रसुल फर्माते जब एक शक्स आग उगाता मुझा आपको बूजाओ क्यूं उद्धर चिटिया मर रहे है उसका मतलब जान बूच के कोई भी जीवे चीज़ को मारना हराम में सिर्फ अंजाने में इजादत है या जिसकी इजादत खुदा ने आपको दी है जिसकी इजादत दिये खुदा ने मिसाल के तोर पे मनुस्मिती में चैप्टर नमबर पांच श्लोका नमबर 30 में लिखा है कि खुदा ने कुछ जानवरों को बनाये खाने के लिए और किसको खुराक बनने के लिए अगर वो खाने वाला जानवर दूसरे जानवर को खाता है जिसको खुराक के लिए बनाया है तो कोई गुदा नहीं है अगर वुदा नमबर पांच श्लोका नमबर 39 में अगर आप वुदा नियमर के खतल करते है जो खाने के लिए बनाये गया है तो आप गुणा नहीं कर रहे है उसका मतलब हमें किसी को तकलीफ नहीं देना चाहिए लेकिन अगर अंजाने में चलते चलते चीटी मर गई तो आप बार चले नहीं सकेंगे आप सास लेंगे जर्म तो अल्ला ताला ने जर्म को पैदा किया है मरने के लिए आम तो पे तो आप गुनेगा नहीं मानों को जेन लोग मास पिंते हैं तो भी मरते पानी को उबास दे उबालने के मार रहे उबालने पानी पिंके फाइदा क्या अंदर मानने के बतले भार मान रहे क्या फाइदा एँ मुम्किन ही नहीं है लेकिन जान बूच के कोई जानवर को और एक मिसाल दूँगा हमारे खतीब जुमा नमास पढ़ाई थे कल टॉक्टर उत्मान उनने अपने खुदबे में मिसाल दी थी क्या एक आउरत थी जो बहुत बहया थी क्या कहिए जो आम तोर पे लोगों की सीनत थी मैं लफ्द उर्दू दरा मेर कमजोर है मैं किसी को ठेस ने पोजाना जाता इंग्लिश में कहेंगे नॉट पित गुड़ कारेक्टर बाजारी आवरत ज़्दा मैं मैं ऐसे लफ्द इस्तमाल करना चाहते किसी को छोड़ पोचे तो बाजारी आवरत थी जो बहुत गुना करती थी लेकिन एक वक्त एक कुटे को पानी पिलाया तो अल्ला के रसूल फरमाते सिर्फ वो एक अच्छे अमल के वज़े से खुदा ने उसे जन्नत में डाला बाजारी आवरत गलत काम करती है जिना करती है एक अमाल क्या कि एक कुटे को पानी दी इनसान को ने कुटे को और अल्ला उसे जन्नत में डालता है दूसरी तरफ एक अच्छी आवरत नेक आवरत लेकिन एक बिल्ली को बंद करती है चेन करके रखती है उसकी आजादी को कैद करती है अल्ला ताला उसको जन्नत में डालता है नख बिदलता है इसे कहते हैं जानवरों के हुकुक मतलब जानवरों के भी हुकुक इसलाम में हैं अल्ला की रूसलों फर्माते हैं कि छिडियां की जान भी मतलों बिनावजे चिडियां सपैरो अब पढ़ेंगे और अधीस में कई उसके लेक्षट है तो इसलिए हम मानते है के जीविच चीज का में एथराम करना चे उसके रूल ड्रेगुलिशन है बोलेंगे सब जीविच चीज मेरे भाई यहीं नहीं बैसा बाई नहीं है अब कुछ लोग इतना करते कुट्टे के पीछे हर मैने लाक रूपया करचा करते अरे गरीब लोग मर रहे लाक रूपये से दस घर हर मैने लाक रूपया अपने पूडल के उपर दालते हैं लाक रूपये से कमस कम दस घर तो चलेंगे ना मैने 20 घर चलेंगे बम्मे में हां के ने वो 20 घर को समालो ना एक कुड़ी को समाल रहे एक किदर का इसलाम है ठीक है जानवर की खदर करो इतना खदर मत करो कि उसके आदमे चेन डालो सोने की ये करो ये खाना ले क्या हो खाना ले क्या आते लाग रुपे गा आप समझे ना तो इतना मत इसराफ करो इसलाम के अंदर से कहा गया है कि भाई चारा जो मैंने दिकर किया बट जानवरों को भी देखो और उसके साथ अच्छा बरता करो बिना वज़े किसी जानवर का गतल मत करो ये आपका सवाल था आपका दूसरा सवाल इसके अंदरे जवाब हो गया आप कहते हैं कि पैंथियेजम सब को खुदा मानना इसका जवाब है उसका जवाब में कहा था हमारे भाई जो आवतार सिंग्थे ना उसने कहा था पैंथियेजम सब कुछ खुदा है कि सब कुछ खुदा है इससे क्या होता है कि सब कुछ खुदा है मतलब अगर आप सब को खुदा मानते चोर को भी खुदा मानते डाकू को भी खुदा मानते खुदा का मतलब उसका कहना मानना वराबर के ने उसकी इज़त करना उसकी इबादत वो जो कहता है उसकी बात मानना तो आप अपागरो lud teenage ऑपर चोर्क 12 दू अप जो ऑ्भलगात करने वाता है और वो बलात करने वाला कहिंगा आपसे आपको खुदा बोलेंगा चला मैं बलात करकर आप करेंगे करेंगे तो इसी तरह यह इलोजिकल है खुदा एक है और जिरिफ उसकी इबादत करना चाहिए और यह जो फिलोसफी है यह फिलोसफी जो आप बोलने की दर से आई इसे कहते एंथरोपार्फिसम क्या कहते है? एंथरोपार्फिसम फिलोसोफ ये खुदा अलग अलग चीज में शामिल होते हैं और कई मजब इसलाम के इलावा कोई मजब कहता है कि खुदा एक बार इंसान का रूप हासिल किया कुछ मजब कहते अनेग बार और उनकी लॉजिक है कि खुदा इतना पाक इतना नेक इतना महान उसे पता नहीं इ तकलीफ क्या है इंसान को किस चीज का बुरा लगता है इतना नेक इतने पाक इंसान को दर्द कैसा होता है इंसान को तकलीफ कैसा होती तो ये खुदा जो नेक और पाक है जानने के लिए इंसान के उसूल क्या होना चाहिए वह इंसान का रूप धारन करते हैं ये फिलोसफ आगर इनसानों की क्या तक्लीव है क्या मजबूरी है क्या मुश्किल आते तो इंसान कार唱ति त्था धारण किया लिखने के लिए क्या इंसान के लिए अच्छाएiph बुरा है कि ऊपर से देखे तो बहुत अच्छा लगता है लेकिन तैकिक करेंगे मन्तिक से तो एकदमी घलत मिसाल के तोर पे अगर मैंने एक डीवीडी प्लेयर बनाया डीवीडी प्लेयर क्या मुझे जरूर ही है कि मैं डीवीडी प्लेयर बनू ये जानने के लिए डीवीडी प्लेयर के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है जरूर में मतारों खराब हो जाएगा उपर से मत फेखो खराब हो जाएगा मुझे डेवीडी प्लेयर बनने की जरुवत नहीं इसी तरीके से खुदा हमारा खालिक है हमारा बनाने वाला है हमारा पैदा करने वाला है उसको इंसान बनने की जरुवत ही नहीं वह क्या करता है इंस्ट इस इश्वर, इस भगवान, इस अल्ला, इस खुदा का आकरी इंस्टक्शन मैनुल है कुरान, इस कुरान मजीद में लिखा है, आपके लिए क्या च्छाई क्या बुरा है, किस तरीके से जानवर से अच्छा बरताओं करना चे, किस तरीके से भाईचारा बढ़ना चे, किस त आप जाएंगे दूसरी किताबों में लिखा है आप अगर देखेंगे मेरी कसेट हिंदुइजम एन इसलाम पे लेकिन वो किताबे वेज से उची नहीं है वेज में सिर्फ लिखा है तोहीद के बारे में एक खुदा के बारे में एक कमसत विप्रा भाहुदा विदान थे खु है उसकी सिफवता बयान कर सकते हैं और एक खुदा है ना तर्स्वति मास्ती उसका कोई आक्स नहीं है ना कोई पिच्चर है ना कोई पेंटिंग है ना कोई मूर्ती है ना कोई स्टैच्व है होब दान से जो कुष्टिन